Hello friends, welcome back to my tuition blog once again. So friends, school में अभी पीरियोडिक टेस्ट होने वाले हैं, तो इस ब्लॉग में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से बच्चों को पीरियोडिक टेस्ट की तैयारी करवा सकते हैं। अगर आप एक पेरेंट्स हैं तभी ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। अगर आप एक tuitionteacher हैं तो भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि फ़र्स्ट टर्म के बाद जो सेकंड टर्म हमारे स्कूल में स्टार्ट होता है, जो उसके स्टार्टिंग के लेसन होते हैं, लाइक अभी सेकंड टर्म हमारा सपोज़ इलेवन चैप्टर से स्टार्ट हुआ है, तो अक्टूबर और नवंबर का जो सिलेबस होगा वही पेपर में आता है, टेस्ट में आता है, सॉरी पीरियोडिक टेस्ट में। तो मैं वही शौर्य को बता रही हूँ कि अभी पीरियोडिक टेस्ट का कोई हमें टाइम टेबल नहीं मिला है, बट श्योर है कि होने वाले हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने ये डिसाइड किया कि क्यों ना अब हम टेस्ट की तैयारी करें, क्योंकि हर दिन तो हम एक एक चैप्टर पढ़ते हैं और बच्चा याद करता है, ठीक, और उसको सुनाता है। तो मैं डे बाय डे ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से इसके इंग्लिश में थ्री चैप्टर हुए हैं, सिक्स, सेवन और एट, और साथ में एक पोएम है। तो मैंने पर डे एक एक चैप्टर जो है इससे स्टेप सुनने के लिए दिया, तो सुना और सुनने के बाद मैंने टेस्ट लिया है। आप देख सकते हैं सिक्स का पहले मैंने सिक्स लिया, सेवन, एट इस तरीके से ले लिया है और इसने अच्छे से सुनाया है और मतलब जो टेस्ट लिया वो भी अच्छे से दिया उसने। और आज मैंने इसको बोला कि आप बुक का वर्क जो है वो कंप्लीट हमको सुनाओ, जो भी उसमें एक्सरसाइजेस है, फिल इन द ब्लैंक्स है, ट्रू फॉल्स थे, इस तरीके से सेंटेंसेस है जो आप बुक में देख रहे हैं, ये सारा कुछ मैंने इसको दिया है कि आप इसको लर्न करो और हमें सुनाओ, और इसने हमें अच्छी तरीके से सुनाया है। और अब ये मिली है आचमन से। ये आचमन मेरा पुराना स्टूडेंट है और जिसने पहले की वीडियो देखी है उसको पता, उनको पता होगा, और बीच में किसी कारणवश से नहीं आ रहे थे, बट आज से इसने फिर से स्टार्ट किया है। तो कोई भी बच्चा आए तो मैं पहले स्टार्टिंग से उसका बेसिक से शुरू करती हूँ। कोई भी आए, किस भी क्लास में है, भाई सपोज़ प्राइमरी क्लासेस तक अगर कोई बच्चा आता है तो मुझे नहीं पता उस वो क्या भूला है, क्या याद रहा है उसको। तो इस तरीके से मैंने उसे बेसिक में दिया हुआ है। आज तो मैंने उसे काउंटिंग दी है वन टू हंड्रेड, और उसके बाद मैंने ए टू जेड दिया था और छोटा आ से क्या दिया था, क्योंकि देखिए बेसिक तो यही होता है, स्टार्टिंग यहाँ से ही होती है, है ना। ये देखिए इसने लिखा है ए टू जेड, जिसमें एच गलत है, एल गलत था, ओ गलत था, टी गलत था और यू और डब्ल्यू का फॉर्मेशन गलत इसने किया था। तो वो मैं इसको समझा रही हूँ कि आपको ये ये आपके वर्ड्स गलत थे और इसका फॉर्मेशन जो है वो गलत था, इसको आपको सही करना है।
तो वो सही करके लाएगा। और इसने बहुत अच्छी राइटिंग में इसने जो है आ, हिंदी का वर्क किया था, वो अभी आप देखिएगा, बहुत अच्छा किया है। इस तरीके से मैं उसे लिख कर भी बता रही हूँ कि इस तरीके से आप लिखो और अच्छे से उसको बताया है मैंने कि फॉर्मेशन भी आपका गलत है। अब आप ये देखिए हिंदी का काम उसने कितने अच्छे से, इतनी खूबसूरती से किया है।
हिंदी का काम तो तुमने बहुत साफ किया है,
तो मैंने उसकी तारीफ़ के लिए उससे गुड भी दिया कि अच्छा लगता है ना कि बच्चों को कभी कभी आप इस तरीके से अप्रिशिएट करिए।
बहुत अच्छा लिखा है।
ये देखिए मैथ्स का काम भी उसने बहुत अच्छे से किया है, देखो कोई गलती नहीं है और बहुत साफ़ लिखा है, ये बहुत तारीफ़ की बात है।
काउंटिंग आपकी सारी सही है, बहुत अच्छे से लिखा है तुमने, ठीक। राइटिंग भी तुम्हारी बहुत अच्छी हो गई है।
ये देखिए आपने। फिर उसके बाद मैंने इसको जगह यहाँ पे थोड़ी सी बच गई थी तो मैंने टू का टेबल दिया लिखने के लिए और इसने लिखा और होमवर्क में मैंने इसे ए टू जेड दिया इंग्लिश में, क्योंकि इस कैपिटल यहाँ लिखवाया तो मैंने स्मॉल इसको घर से करने के लिए दिया। फिर दो अक्षर के दो अक्षरों वाले शब्द दिए लिखने के लिए, पढ़ने के लिए। और आप चलते हैं शौर्य के पास। मैंने इस तरीके से शौर्य का पूरा टेस्ट लिया है, क्योंकि पहले मैंने सिक्स टू सेवन यानी कि सिक्स से सेवन एट का टेस्ट प्रॉपर अलग अलग लिया था। अब तीनों चैप्टर का टेस्ट मैंने एक साथ लिया है, जिसमें वर्ड मीनिंग दी, क्वेश्चन आंसर दिए और और ये फिल इन द ब्लैंक्स दिए थे और इसने बहुत अच्छे से किया। आपने देखा है कि ट्वेंटी अपॉइंट ट्वेंटी मिला भी है। इधर आशमन ने टू के बाद थ्री फोर का टेबल लिखा, जिसमें दोनों में सिक्स का रॉन्ग था। तो मैंने उसको आंसर बताया और लिखने के लिए भी होमवर्क उसको मैंने ऐसे करके दिया हुआ है कि वो घर से करके लाएगा। और इस, इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं शौर्य को उसके पीरियोडिक टेस्ट की प्रिपरेशन कराती हूँ। जितना भी सिलेबस होता है वन बाय वन मैं लेसन लर्न करवाती हूँ। पहले सिंगल सिंगल लेसन का टेस्ट लेती हूँ, बुक और कॉपी दोनों को मिलाकर फिर एक साथ जितने भी चैप्टर तैयार होते हैं एक सब्जेक्ट में, उनका एक साथ एक क्वेश्चन फॉर्म में सारे क्वेश्चन लिख करके फिर टेस्ट लेती हूँ। तो इस तरीके से उसका सब्जेक्ट प्रिपेयर होता है। जैसे अभी हमने इंग्लिश किया, अब इंग्लिश के बाद हमने ई वी एस इसको लर्न करने के लिए दिया है, उसके बाद ये ई वी एस का टेस्ट देगा। इसी तरह इसके जितने भी सब्जेक्ट हैं मैं डेट शीट आने से पहले पहले लर्न करवा दूँगी, ताकि टेस्ट के टाइम पर इसको ये अंदर से डर ना रहे, अफेयर ना रहे कि हमें कुछ आ नहीं रहा है, ठीक है। और बच्चे को जब आ रहा होता है तो उसके अंदर एक अलग सा कॉन्फिडेंट जो है वो बिल्ड होता है। तो वो चीज़ अच्छी है कि बच्चे को प्रॉपरली लर्न है और वो लिख के देख लेता है, तो एक तरीके से हम लोगों को भी कॉन्फिडेंस रहता है कि हाँ चलो ये नहीं आ रहा है, अब ये पढ़ाना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Bye bye.